सबलगढ़ पूरे जिले में शीतलहर का प्रकोप जारी है। लगातार तापमान गिर रहा है तथा धूप भी दोपहर बाद निकल रही, जो अपना असर नहीं दिखा पा रही है। लेकिन नगर पालिका परिषद झुंडपुरा सबलगढ़ द्वारा नगर में अभी तक अलाव जलाने की व्यवस्था नहीं की गई, जिससे बेसहारा गरीब यात्री, फेरी वाले, ठेले वाले आदि लोग एवं आमजन परेशान हैं। लगातार तापमान कम होने से लोगों को घरों के भीतर भी हाथ पैरों में गलन जैसी स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। शीतलहर के चलने से ठंड लगातार बढ़ रही है। वहीं रात से ही कोहरे की धुंध दिखाई दे रही है, जिससे लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। सर्दी से लोग परेशान हैं, जो अलाव लोगों को प्लास्टिक गत्ते कागज जलाकर तापते नजर आ रहे हैं। ठंड के बढ़ने पर भी नगर परिषद झुंडपुरा द्वारा नगर में अलाव जलाने की व्यवस्था नहीं की गई है। स्थानीय लोगों ने बताया कि ठंड के प्रकोप को देखते हुए नगर परिषद को जगह जगह अलाव की व्यवस्था करनी चाहिए, जिससे लोगों को गलन भरी ठंड से कुछ राहत मिले। वहीं नगरपालिका परिषद के कर्मचारियों से बात की गई तो एक कर्मचारी ने बताया कि आदेश नहीं है, तो दूसरे ने बताया कि सीएमओ साहब से बात करेंगे, हमें इसके पावर नहीं है। यहाँ बता दें कि नगरपालिका परिषद झुंडपुरा में स्थायी सीएमओ न होने से पहले जौरा सीएमओ पर चार्ज था और अब कैलारस सीएमओ पर चार्ज है। एक माह से भी कम समय में तीसरे सीएमओ हैं, लेकिन स्थायी सीएमओ नहीं होने के चलते शासन की योजनाओं का सही तरीके से निष्पादन नहीं हो रहा। वहीं आमजन अपनी समस्याओं के लिए लगातार नगरपालिका परिषद कार्यालय के चक्कर लगा रहे हैं। डॉक्टर देवेंद्र रावत ने बताया कि लोग गर्म कपड़े पहनकर रखें, सर को ढककर रखें, पैरों में ऊनी मोजे पहनें, अलाव जलाकर तापें, गर्म पेय पदार्थों का प्रयोग करें, शरीर को गर्म रखने का प्रयास करें। सर्दी लगने से लकवा, ब्रेन हैमरेज, हार्ट अटैक जैसी परेशानियां आ सकती है। जितना हो सके सावधानी रखें, जितना हो सके सर्दी से बचाव करें। सर्दी में सर और पैरों को भी ढककर रखें। सबलगढ़ से हरेंद्र चतुर्वेदी की रिपोर्ट।